साहब हमारे गांव को बेच दो, हम अपने गांव बेचने को तैयार हैं। हम पिछड़ा जीवन क्यों जिएं, हम क्यों इतना दर्द सहें। वैसे तो maharashtra का इतिहास बेहद ही गौरवशाली है और स्वाभिमानी है। राज्य देश के सबसे विकसित राज्यों में एक है maharashtra. यहाँ की राजधानी मुंबई देश की आर्थिक राजधानी कहलाती है। मुंबई से लगभग 500 किलोमीटर की दूरी पर बीड जिले में एक गांव ऐसा भी है जिसे वहां के निवासी उसे बेच रहे हैं। आपको शायद यह सुनकर हैरानी हुई होगी, लेकिन यह सच है कि ये गांव के ग्रामीण अपने गांव को बेच रहे हैं। maharashtra के बीड जिले में लोगों ने पूरा का पूरा गांव बेचने के लिए प्रवेश द्वार पर पोस्टर लगा दिया है। गांव बेचने के लिए इन्होंने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नाम से पोस्टर लगाकर अनुमति मांगी है। जिले के पटोदा तालुका के खड़कवाड़ी गांव के 1800 रहवासियों ने मजबूरी में यह कदम उठाकर गांव बेचने वाला पोस्टर लगाया है। ग्रामीणों का कहना है कि खड़कवाड़ी गांव पिछले कई वर्षों से बुनियादी सुविधाओं से वंचित है। गांव का विकास सिर्फ और सिर्फ कागजों पर है, धरातल पर विकास का काम नहीं हो पाया है। ग्रामीणों ने आरोप लगाया कि विकास के नाम पर आने वाले निधि से ग्राम प्रधान और अन्य अधिकारी अपनी जेब भर रहे हैं। गांव में सीएम शिंदे के नाम पर पोस्टर लगाकर कहा गया है कि आपने maharashtra को कोई महत्वाकांक्षी योजना देकर राज्य को विकास की ओर ले जा रहे हैं, लेकिन पाटोदा तालुका के खड़कवाड़ी गांव अब तक विकास से कोसों दूर है। सरकार की ओर से शुरू किए गए सभी विकास परियोजना गांव में सिर्फ कागज पर हैं। यहां के विकास नाम पर निधि उठाया गया है, लेकिन धरातल पर कुछ काम नहीं हुआ है। इस संबंध में कई बार शिकायत की गई है, लेकिन अब तक कोई सुनवाई भी नहीं हुई। हम इस गांव को बेचना चाहते हैं, आपकी इजाजत चाहिए। ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि स्थिति सिर्फ इस गांव की ही नहीं बल्कि आसपास के गांव में भी यही हालात हैं। चुनाव के समय बड़े-बड़े वादे होते हैं और जीतने के बाद कागजों पर ही विकास होता है। गांव के लोगों ने सीएम से अपील की है कि ऐसी स्थिति से लड़ने से बेहतर है कि गांव बेच दी जाए।